आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही बेहतरीन रेसिपी लेकर आई हूँ, अमरूद का जूस या फिर गुआवा जूस। अमरूद एक ऐसा फल है जिसमें बहुत सारे गुण पाए जाते हैं और यह फल बहुत ही आसानी से मिल जाता है बाज़ार में भी और हमारे घर में भी अवेलेबल रहता है। अमरूद में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाई जाती है और फाइबर की मात्रा भी बहुत अधिक होती है, जो हमारे पाचन को ठीक रखने में मदद करता है। हाई ब्लड प्रेशर को भी ठीक रखता है। हृदय रोगों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अमरूद के अंदर विटामिन ए अधिक मात्रा में पाया जाता है, जो कि हमारी आँखों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है।
Hey everyone, welcome to Savi's kitchen. अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करें, वीडियो अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो।
अमरूद का जूस बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक अमरूद लिया है। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप यहाँ पर ज़्यादा अमरूद भी ले सकते हैं। अमरूद हमारा यहाँ पर ना तो ज़्यादा पका होना चाहिए और ना ही ज़्यादा कच्चा होना चाहिए। तो मीडियम साइज़ का हमें यहाँ पर अमरूद लेना है जो ठीक ठीक पका हो, उसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। इसको पहले हमें अच्छे से वॉश कर लेना है और फिर इस तरह से बारीक टुकड़ों में काट लेना है। आप अमरूद यहाँ पर किसी भी तरह का ले सकते हो, मार्केट में बहुत तरह के अमरूद आते हैं, तो किसी भी तरह के आप अमरूद का जूस यहाँ पर बना सकते हैं। अब हमें यहाँ पर इसको मिक्सी के जार में डाल देना है। डालने के बाद अब हमें यहाँ पर ऐड करना है पानी। तो अभी मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी लिया है, आप बाद में एक गिलास और ऐड कर देना। अभी इसको हमें बारीक पीस लेना है। और यहाँ पर दो चम्मच मैंने चीनी डाली है। चीनी आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हो, जितना भी आपको कम ज़्यादा रखना हो। तो देखिए मैंने यहाँ पर अमरूद को पीस लिया है, बहुत ही अच्छे से हमारा अमरूद पीस करके तैयार हो चुका है। अब हम यहाँ पर थोड़ा पानी और ऐड कर लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हमें यहाँ पर एक बर्तन लेना है और इस तरह से छलनी में इसको छान लेना, ताकि जो थोड़े बहुत मोटे पीसेस रह गए होंगे या फिर बीज वो अच्छे से छन जाएंगे। तो देखिए इस तरह से हमने अच्छे से इसको छान लिया है और जो ऊपर का मोटा वाला हिस्सा थोड़ा बहुत बचा है उसको हमें फेंक देना है। अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे काला नमक। काला नमक आप यहाँ पर ज़रूर ऐड करें, ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है पाचन के लिए भी। तो मैंने यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब यहाँ पर हम इसको थोड़ा सा चटपटा बनाएंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा नमक और एक चम्मच हम यहाँ पर पिसी हुई चीनी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आधा मैंने यहाँ पर नींबू लिया है, नींबू को आप इस तरह से कट कर लीजिए और जो हमारे गिलास है उस पर हमें नींबू को इस तरह से लगा लेना है, नींबू के रस को। तो देखिए इस तरह से आप अच्छे से लगा लीजिए। तो देखिए अब मैंने दोनों गिलासों पर नींबू को अच्छे से लगा लिया है और जो हमने मसाला बना करके रखा था उस तरह से हम इसको अच्छे से लगा लेंगे गिलास के चारों तरफ।
ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप यहाँ पर इसको स्किप करना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे टेस्ट भी अच्छा आएगा और जो देखने में हमारा जूस है वो भी अच्छा लगेगा। अब हमें यहाँ पर जूस को डाल देना है। तो मैंने यहाँ पर दोनों गिलास में जूस को डाल दिया। मैंने यहाँ पर दो ही गिलास जूस बनाया था। अब हम जूस को कर लेते हैं थोड़ा सा ठंडा। उसके लिए हम यहाँ पर डालेंगे आइस क्यूब। अगर आप इसको ठंडा नहीं पीना चाहते तो ऐसे भी आप इसको पी सकते हैं। तो लीजिए, हमारा बिल्कुल बाज़ार जैसा घर पर ही अमरूद का जूस बन करके तैयार है। आप इस तरह से ज़रूर बनाएँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और फ़ायदे तो बहुत ही ज़्यादा हैं। अगर आपके बच्चे अमरूद खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इस तरह से उनको अमरूद का जूस बनाकर घर में ही पिला सकते हैं। आशा करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो अपने सभी दोस्तों में शेयर ज़रूर करना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।